एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले हम कुछ एक्जामपस देख लेते हैं एडिशन और तिर्जट नंबर रीग्रूपिंग हंड़ड रीग्रूपिंग हंड़ड क्या होता है देखिए वी रीग्रूप टेन वन्स एज वन तेन एज वन हंड़ड यह चोटी चोटी स्टार्ट से दिये हुए है यह तो यह हो जाता है फोर डिजट नंबर हम आगे आड़ करना सिखेंगे अब हमारी एक्सराइज स्टार्ट होती है 2.2 question first इसमें दिया हुए add the following by rebooking 10 and once first question इसमें दिया हुए देखिए यह 100 वाले digits की तरह है जो आप पहले पढ़ चुके है 596, 249 इसको हुनने add किया है 6 और 9 15, carry 1, 9 और 4 14, carry 1, 5 और 2 plus carry 8 इसी तरह से यह बाकी तीनों questions होंगे next question number second add the following regrouping 100, regroup 10s and ones if required यह 4 digit number आ गए हमारे 1000 वाला जो अभी हमने example पढ़ा था first question इसमें दिया हुए है 965, 487 हम add करते हैं इसको 7, 5 और 7, 2, 12, 12, 2 लिखेंगे 12 का 1 carry, 6 और 8, 15, carry 1, 9 और 4, plus 1, 14, 14 लिखने के लिए हम लिए हमारी डिजिट यहां पर 1000 प्लेस पर आ गई तो हम इसे पढ़ेंगे 1452 इसी तरह से यह दोनों questions होंगे इसके बाद हमारा third question आता है solve the following start third question इसमें solve the following first इसमें दिया हुए रोहित सिक्क्य और 460 marks in semester 1 exam and 483 marks in semester 2nd exam रोहित ने first semester में इतने marks score किये हैं और second semester में उसने 483 marks score किये हैं तो अब total marks जो है वो उसने कितने score किये हैं आपको यह बताना है हम इने add करेंगे firstly रोहित ने secure किये हैं first semester में 416 second semester में उसने score किये हैं 483 जब हम इने add करेंगे तो यह हो जाएगा 6 और 3 9 1 और 8 9 4 और 4 8 total securing marks हैं उसके 899 next question इसी तरह से है हमारा विने bought a t-shirt worth 319 and a pair of trouser worth 819 how much money did he spend in all विने ने एक t-shirt खरीदी 319 की और एक pair of trouser खरीदा उसने 890 का तो उसने total कितने पैसे खर्च किये हैं आपको यह बताना है second question हमारा इसमें विने bought a t-shirt worth 319 he bought a pair of trouser उसने कितना pair of trouser कितने का लिया 890 का हम इसको add करेंगे 9.09 1 और 9 10 carry 1 3 और 8 और 1 12 तो यह हो गया 1209 total spending money है उसकी 1209 next question हमारा question number 3 see a shopkeeper store 216 chocolates ice cream and 472 strawberry ice creams एक shopkeeper ने 216 chocolate ice cream और 472 strawberry ice cream बेच दी How many ice cream did he shell in all तो उसने total कितनी ice cream बेच ही है Solve कर लेते हैं इसको और shopkeeper sold chocolate ice cream 216 He sold strawberry ice cream 472 दोनों को add कर लेते हैं 6 or 2 8 1 और 7, 8 2 और 4, 6 तो टोटल आइस्क्रीम जो उसने सोड की है यानि बेची है वो हो गई 688, थैंक यू